तो दोस्तो जानेंगे देखेंगे किस तरीके से यहां पर अल्मुनियम पोफाइल पट्टी में डिफ्यूजर लगा जाता है तो सामने वाले पार्टी जो है लेक्टिकल वर्ट किये हैं तो आप देख सकते हूं किस तरीके से इसको अम लोग को पोब्लम को सॉल्व करना है देखेंगे वायर कैसे दिख रहे है नमस्कार दोस्तों एक वान नहीं वीडियो में आप लोग का स्वागा थे दोस्तों लिखके आपको समझ आ गया होगा हम लोग कि इस टोपिक में बात क अज है हमारे पास फोफायलेटcommittee इस्टिलेशन गर रहे है और यह पोघ्डिशन नहीं करेंगे हम लोग डिफुज़र इस्टुलेशन करेंगे क्योंकि एक नदि कि ए चल गया थे और उसमें दिकट क्या हुआ उसका डिफुजर लगाने में इन लोग को दिक्कात हुआ तो सामने आले पार्टी उन लोग काम छोड़के चले गिया थे और इसके बाद हम लोग को कस्टुमर ने बुलाया गया उसको डिफ्यूजर को लगाने के लिए तो क्या पोबलम आया पोफाइल लैट में तो आधा धुरा ग्यान मतलब सीखने से ऐसा पोबलम होते ही रहता आप को पता है इसलिए पूर लास्ट टक वीडियो देखना इसकी बिल्कुल मत करना क्यों वहां पर हमारा डिफ्यूजर लगानी जो अल्मुनियम पोफाइल लैट है उसका लगाने का तरीका क्या होता है काफी सार हमारे वीडियो डला है यूटूब चैनल में आप जाके देख सकते हूं तो चलो देखते हैं यहां का जो पोब्लम है पोफाइल लाइट का जो डिफूजर नहीं लगा तो उसको हम लोग पोब्लम सॉल्व करने वाले इस वीडियो में वीडियो पर नहीं आदे चैनल को लिए सब्सक्राइब बेल आकान प्रेस करना ता कि ऐसा सा लेटे यह तो डिफूजर अभी हम लोग लगा है यहां पर जितने भी आलमुनियम पटी में न हमारे यह डिफूजर जो नहीं लग रहा था तो डिफूजर लगाने का तरीका काफी सा रहा है हमारे यूटूब चैनल पर डला हुआ है फिर यह क्यों नहीं लग रहा है चलो इसका हम लोग ढूंटे है उसके बाद आपको बदाएंगे पोबलम क्या हुआ पहले लाइट बन कर लें लाइट तो अच्छे तरीके से वर्क हो रहा है एक और छोटा सा पोबलम हुआ है देखिए वहां पर वैरिंग के पास ऐसा वैर यहां बहार में लटका हुआ है तो यह सब टच अप किया गया है ऐसा वाल हम लोग दो तीन जगए यूज करते हैं एमर्जनसी में ज्यादा तर हम लोग एरल लाइट वाले यूज करते हैं तो इसका जो हमारा 17 mm का यह आल्मुनियम पट्टी है तो यह जो है इसमें डिफूजर लगाने के लिए काफी दिक्कत जा र फूजिय दो लिए से क्या हें यह हमारा पटी कि यह अंदर घुज जा रहां उसको जैसे टाइट कार रहे नहीं यह के अंदर चलिए तया लोग यह पर खोलते हैं और आपको देखाते हैं यह सब्लेंगे और आपको देखाते हैं तो इसके काराण जोस्गे लगाने का यह और एक एक बार कभी ना डिफूजर भी गलत आ जाता है बाइदो एक साथ जब हम लोग नहीं मंगाएंगे ना तो पोब्लम जाता है यह डिफूजर गलत सही जा जाएगा तो यह लगेगा नहीं ठीक है तो जब भी आप material पर्चेस करते हो ना तो यह आलमूनियम पट्टी औ ने जो बोला जा रहा है यह थो इसका घिफूजर लगाकी को सिस्ट गीया उसके बाद्म पट्टी लगाए गया तो हम लोग क्रेंगी इसका डिष्टेंज हम लोग चेक करते है ओले एक बार मेज़र मेंनल देते हैं आजी से मेरे को लग नहीं रहा है यह देख रहा ह। करीब 2 mm का जगा चाहिए हम लोग को आसा लग रहा है कि 2 mm करीब आ रहा है आपको पता ना अभी हम लोग इसको देखते हैं साइट यहाँ पर उसकू ढीला करें इसको धिला करने के बाद लग रहा है और यह हमारे मुखे जोए एक दू जगा का लगाने कोशिश किया अधरद है वहां पर छोड़ दिया गया है तो अधर लग गया है यहां पर एक जॉइंट है यह दो मीटर के करीग आता है न तो यह लंबा है 8 फिट का तो इधर से हम लो इसको अधर ने से ऐसा पोबला मोता है ठीक है तो यह इसको हलका सा धीला करते हैं रिखे धीला करने के बाद जो ही यह देखिए इसका अंदर घुंसरा था न यह बाहर आगे तो वैसा ही हम लोग को दूल सब जगा हलका हलका धीला करना पड़ेगा उसके बाद हम लोग ने तो इसको पूरा खोल के न अच्छे से पहले पट्टी लगाना पर तो देखिए यहां पर हम लोग जो है यह वाले में हलका हलका प्रेस करते हैं यह पहले से हम लोग उधर से लगाते हुए ला रहे थे ठीक है उसके लिए हम लोग दूसरा तरीका ले ले लेते हैं यह आए यह अराम से लग गया यहां पटा पर टाक ह कहा थ क्या एं अपन मेर कह भी लोग को अभी निया वाले पी जोए आज ए हम लोग को एक ना पाड़ेगा और इसको हम लोग क्या कर रहे है ये इस जगह पे हम लोग का दिकत जारा लगाने में चलो आपको देखाता हूँ क तो ये देखी ये प्लास देख रहा है तो इससे हम लोग क्या करेंगे देखें इसको अंदर डालेंगे और आसा हलका सा बाहर करेंगे क्योंकि ये अंदर घुज गया तो दब रहा है ये देखें ऐसा हलका हलका दो चाड़ जगा हम लोग को इसको साइट करना जहां ये हो रह जहां सबसे ज्यादा उसकू लगाए और वहां पर सबसे ज्यादा रहा है की तुछ होए ना महां पर धिकर ज्यादा या तो ये न्हीं से हम लोग को यहां तक लगाना है अभी तो यह साइस को मेजर्मेट ले लिक त्क है Märiny कर देंग और यह कौर्णर साइच का इस तरीके से कौनर लेना है यहां से फाकि हम लोक का यह कौन तो देखिंड यह जो हम लोग मेजर मेंड ले रहे हैं और इसको क्या करेंगे आसे liberty करने वाले कि रिए इसको कर्टिंग दथा रहप हम लोग cutting कर दीए इसका size की हिसाब से और कोसिस करते हैं यहाँ पर हमारे से लगता है कि नहीं हलका हलका था हम लोग classical देखी यह अराम से लग रहे हैं और इसको हलका हलका ऐसा push करना है ठीक है आज तो हम लोग diffuser installation करने आया है पोफालेट पहले से लगा था यह अभी हम लोग only यहाँ पर diffuser इसका installation कर रहे हैं यह देखिए final हो गया यह हलका से यहाँ पर joint में दिक्कत जा रहा है यह देखिए final हो गया देखिए हलका सा करीब एक एम करीब बच गया है इसको हलका सा खसका देते हैं setup यहाँ पर हम लोग diffuser लगा दिये और यह कितने असानी से लग गया और इसका joint देखिए पता नीचर आपको तो यह पूरा एक तरफ हो गया है और मैं आपको बता देता हूं यह बीदाउट diffuser का problem क्या ह होता है और diffuser लगाने कबात क्या होता है तो चलो customer को यह क्या होता है तो डार एट हमारा bed area में देखिए यहाँ पर बेड है तो यह डारेट जो light हमारा जो डारेट रहेगा तो आप मेना चुपता है तो इसका भीना diffuser के इसको चला भी नही कर तो इसके लिए हम लोग को डिफ्यूजर लगा दिए ठीक है अब भी हम लोग लाइट अन करते हैं और बिदोड डिफ्यूजर का रोशनी क्या होता है आप लोग को पता ही होगा यह देखे यहां पर यह देखे यहां पर आपको LED दीख रहा होगा देखे समझ आ रहे हैं यहां पर केम्रे में आपको पास लेक गया हूँ इह देखिरो पूरा LED हम लोग को को आँव में चूप रहे है तो यह क्या हो रहा है सामने वाला पाटी है भी यह दिखी यहाँ पर बो रहे थे हम लोग को आंक में बहुती लाइट शूप रहे तो इस तरीके से लग पाए गया तो यह गलात है दोस्तों यहाँ पर बिदॉट डिफ्यूजर का यह पोफाइल लाइट नहीं कहलाएगा ठीक है फाले ओनली तो वीडियो बहुत सारा है हमारे यूटूब चैनल पर आप जा कर देख सकतो और उसके बाद पोफाइल लाइट का प्लान करना जो नया नहीं जो नहीं नहीं बोलना चाहता हूं आप लोग को पोफाइल लाइट इस्ट्रिशन करने नहीं आता तो सामने वाले पार्टी को बोल देना हम लोग को नहीं आता है ठीक है और कोसिस करोगे तो हो सकता है फिर कोसिस नहीं करते न काफी लोग जैसे कि यह देखी यहां पर प्योप्य वाले ने पट्टी लगा है और लेक्टिसन ने श्ट्रिप लगा है ठीक है तो उसमें लोग कोसिस किये होंगे उसके ब तो सामने अलग वास कोल आया काफी दीन से हम लोग को फोन कर रहें एक दो मेहने से तो उसके बाद आज आये और आज हम लोग इसका रिपेर कर रहें तो पोफाइल लेट रिपेर करने आया समझो आज डिफूजर इस्टिलेशन अनली तो अभी देखिए इधर का हो गया अभ अब हम लोग को दो तीन काम सोल्व करना ही ये रायता देख रहे हो ये वैर ऐसा ही किला हुआ है ये वैर भी यहाँ पर हम लोग को नहीं चाहिए ठीक है ये वैर अंदर गौन चाहिए उसके बाद देखे ये जो हम लोग का ये डिफूजर इसमें लगानी तो सब अंदर घ ऊचैनू उसा ये P.O.P राले का एक गलती भी था, तो क्या किती है इस को डाइट सिलिंग कर दिये बाद किके दो किकी दो यह लाज लोग पुछ जा शो को सब्धार शोरे इसना झा है यह कियो आपको बचाओं यह बगल वाले रिम के वहैसी щु अ. तो यह हो जाने के बार आपको देखाता हूं वो हम लोग को लगाते हुए देखा तो सामने आला पाटी जो मतलब जो प्योपी आला है वो यहां भी करने के लिए बोले तो इसको प्योपी आले लोग इसको किये तो इन लोग से हुआ नहीं तो उसके बाद यह सब करके पूरो सॉल्व कर लेते हैं वार जो अंदर दीख रहा था ना वह भी अंदर ग्राउंड करने वाले तो वीडियो पर कंटीड एक तरफ तो हम लोग साइट पर कर दीए अब भी बच्छा इस तरफ का उसके बाद वैरिंग कैसा अंदर ग्राउंड करेंगे चलो भी आपको दे कर सकत है हमारे पास एक इसकेल है इसकेल शिर नोग करक रहे किसे क्या होता है हतुत अब हाइं मुलो खैश्तेन्स भी ज़ otherwise किसंद नगे और यह लगता भी बोहां दूर से थीगे यह भी यह हो गया फाइनल वहां से हम लोग कर देते हैं तो दोस्तों अभी हम लोग ब्ल जोएंट नहीं है तो अभी क्या करने वाले तो वीडियो पर कंटीनी बने रही है आपको यह वाले वाले लोग को पहले इसको अच्छे ते जोएंट करना सिखाएंगे, तासाथ हम लोग ज़्जादाता स्वोल्डिंग करते हैं पतलेवारे में फिर हम लोग को इसी वायर पर क्या करने वाले हम लोग इसको हम लोगको अच्छे से करने से हलका सब्यट कर देंगे हांस से यह देखी यह हो गया तो इसी तरीये से सब को फिनिशिंग करेंगे और इसके बाद हम लोग यह धिसका जोहिए देख benefit है फिरक क्या रही है न जरा न तो इह सब problem हो रहा था और इसको एम लोग को को सॉल्व करी देते हैं फाइनल तो देखी देश तो पोब्लम सॉल्व लगया के वनान पास लगी है यह देखे दो वैर किस तरीके से हम लोग यहां पर जोड़ा हुआ है यह देखे इधर से आपको समझा रहा होगा एककन हलका नीचे रख दे और यह देखते हैं यहां पर ह क्या किया है होल गलत जगह मार दीने यहां पर हम लोग को मानना था और यह देखे तो देखे यह कंप्लीट हो गया हलका सा ओड लगेगा क्योंकि होल यहां गलत यहां पर रहता तो सेंटर से इकल जाता तो चलो अभी हम लोग क्या करेंगी इसमें हम लोग डिफूजर लग तो दोस्तों फाइनली अभी देखिए हम लोग डिफूजर इस्टुलेशन कर दिए आप देख रहे हो इसका लुक देख रहे हो यहाँ पर रूम का पहले यहाँ पर बिदर डिफूजर का कैसा लग रहा था आख में चूप रहा था अभी देखिए कि इतना अराम दयाग रोस देखिए हमारे डिफूजर जो है बाद में था अलमुनियम पट्टी पहले आया उसके बाद डिफूजर आया तो इसमें एक मिश्टेक था तो उसके कारण भी नहीं लग रहा था और उसके बाद हमारा फोल्स लिंग वाले का दूसरा जो पोबलम था जो फोल्स लिंग का क इसान कहिए ना प्यूफ लिय्ज से पूरे में कर तो दीए ये कर दो किए ग्रूपिंग नीखी घडिये को प्योपिंग करू तो उसमें पहलता नहीं उसको कटिंग कर दिये और एलर आग से नहीं चिप्का जो शे裡面 अच्य से नहीं दे पाए उसके अंदर समकTraut उसकमी अं जहां पर हमारा जो इस्टिप आता है, लास्ट इस्टेप जो हम लोग का वेरिंग जाता है, जो ड्राइबर पर, वह हमारा तीसरे गलती था, वहां पर वेर जो उस तरीके से नहीं लेते हैं, तरीका जो अलाग है तो चलो दोस्तो इस रूम का तो कंप्लीट हो गया, एक रूम का आपको बोला था है, साइट में एक रूम है, वहां पर हम लोग खुद आके, यहां पर डिफ्यूजर, जितना भी लाइट, पोफाल, डिस्टिलेशन हम लोग खुद किये थे, चलो आपको देखाते है, तो दो तो आप लोग को समझ आ गया, कौन से जगा पाए, इस ही वीडियो में हमारा करीब तीन लाग जो व्यूज गया है, और यह हम लोग खुद किये थे, उस दिन, एकी दिन में यह कंप्लीट किये थे, तो इस तरीके से टेक्निके उच करके उस रूम पर भी लगाया गया तो, पोबलम और सॉल्फ नहीं कर पाए, उनलो, मतलब इस्टोरेशन नहीं कर पाए, तो इसके लिए हम लोग को बुलाया गया, और यह देखे इस रूम का कितना फ्यारा लग रहा है, सुन्दर, यह मेरे को काफी मस लगा डीजन, और काफी ट्रेंड में चर रहा है, पोफाइल लग रहा है, वो पोलेथीन कलर पुट्टी होने के बाद बाहरी, तो यह तीन-चार गलती था, और आपको बताते हैं, जितने भी एलेक्टीशन भाई लोग को कहना, मतलब यह है, पोफाइलेट लगाने का तरीका तो कि इनको पता नहीं रहता है, तो पहले इस अब सीख ल लेगे तो चैनल को लिए सब्सक्राइब, बेल आगान पेस करने ताकि ऐसा सब्सक्राइब वीडियो आपको मिले तब तक के लिए जैहिन बंदे आतम जेजोगरना